इकतीस एक दो को हम भले घर पे मनाएं, अन्यथा सार्वजनिक जगहों पे कोई जमावड़ा करने की आवश्यकता नहीं है। Because security angle हम लोग को देखना काम है, लेकिन हेल्थ को हम लोग नहीं देख सकते, हेल्थ में गुहारी लगा सकते हैं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities और आपके साथ मैं हूं वसीम खान। नववर्ष की शुरुआत होने जा रही है, ऐसे में प्रशासनिक व्यवस्थाएं भी चौक चौबंद कर दी गई हैं। बिहार सरकार ने तो गाइडलाइन जारी कर दिया है, पार्क बंद कर दिए गए हैं, सार्वजनिक जगहों पर भीड़ लगाना मना है। ऐसे में बाइक राइडर्स पर सबसे पहली निगाहें जो हैं वो patna police की होंगी। नववर्ष में अगर हुजूम बनाकर बाइक राइडर्स निकलते हैं तो उन पर कार्रवाई भी की जाएगी। साथ ही साथ तमाम लॉजेज, होटल्स, इन तमाम जगहों पर लगातार छापेमारी चल रही है शराबबंदी को लेकर। क्या कुछ कह रहे हैं पटना के ssp upendra sharma, जरा आप वो सुनिए।
रूप से छापा गया है, आप लोग के माध्यम से फिर बता देना चाहेंगे कि इकतीस एक दो, if I am correct the date is not wrong, तो यही डेट है, इसमें रोक लगाई गई है सरकार की तरफ से, ऐसा ही है ना कुछ इसमें पार्कों में। तो इसको आप अब जब आपने मुझसे सवाल किया है तो मैं इसको जोड़ना चाहूंगा कि इकतीस एक दो को हम भले घर पे मनाएं, अन्यथा सार्वजनिक जगहों पे कोई जमावड़ा करने की आवश्यकता नहीं है। Because security angle हम लोग को देखना काम है, लेकिन हेल्थ को हम लोग नहीं देख सकते, हेल्थ में गुहारी लगा सकते हैं। और ये पिछले साल हम लोगों ने देख लिया है कि किस तरीके का दृश्य आया था, तो जो सरकारी गाइडलाइंस आ रहे हैं उसको देखते हुए इकतीस एक दो को लोग सेलिब्रेट करें। और नववर्ष की मेरी तरफ से अग्रिम शुभकामनाएं सभी को।
सर बाइकर्स गैंग के लिए सर क्या है?
उसके लिए हम लोग करा रहे हैं, अभी हम, मैं वही बात बता रहा हूँ कि सर इसलिए इससे लोगों को डेटर करना चाहिए, इससे लोगों को थोड़ा हाथ पैर पीछे लेना चाहिए। Because एक तो गाइडलाइन आ गया कि पब्लिक प्लेसेस को बंद कर दिया गया, नहीं जाना है। ऐसी परिस्थिति में पार्टीज का भी जो आयोजन करने वाले हैं उसको भी इस चीज़ को मायने में रखते हुए कुछ काम करना चाहिए। दूसरी बात है कि जिस तरह से हम लोगों ने पिछले दिनों एक कार्रवाई की थी, वो कार्रवाई हम लोग ने हम लोग कल से करा रहे हैं और अट्ठाईस से लेकर हम लोग एक तारीख तक ये ड्राइव होटल्स में, लॉजेज में, बैंक्वेट हॉल्स में, जहाँ भी इस तरह की पार्टीज होने की संभावना होती है वहाँ करा रहे हैं, खास करके शराबबंदी के दृष्टिकोण से। उसके अलावा, और ये कार्रवाई शाम के छः से शाम रात के दस बजे तक रैम्पेंट चलेगी सभी थाना में, सभी थाना क्षेत्रों में। उसके अलावा बाकी सिक्योरिटी तो अलर्ट पर रहती है। नववर्ष के अवसर पर हम लोग के स्पेशल ब्रांच और बाकी एजेंसीज की भी सूचनाएं आती हैं, उसको देखते हुए हम लोग कार्रवाई कर रहे हैं।
सर बाईपास के डबल मर्डर केस में कुछ है?
हम बताते हैं।
तो आपने सुना पटना के ssp upendra sharma को, जो साफ तौर पर यह कहते नजर आ रहे हैं कि बाइक राइडर्स अगर नववर्ष में किसी भी तरह का हुड़दंग करते हुए दिखाई देंगे तो उन पर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी। सार्वजनिक जगहों पर भीड़ ना लगाएं, ये अनुरोध कर रहे हैं, विनती कर रहे हैं। और नववर्ष की जो शुरुआत हो रही है, घर में ही नववर्ष सेलिब्रेट करें। साथ ही साथ पटना के एसएसपी ने बताया है कि तमाम होटल्स, लॉजेज में patna police लगातार छापेमारी कर रही है। patna police की नज़र होटल्स पर है, क्योंकि बिहार में शराबबंदी है और ऐसे में होटल्स में शराब पार्टी और अन्य तरह की गतिविधि ना हो, इस पर भी patna police की पहली नजर है। खैर, live cities के साथ बने रहें। अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले। आपका बहुत बहुत शुक्रिया।